Kaise hain aap Sab? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे और मार्केट की सिचुएशन देख के आपको और भी मज़ा आ रहा होगा, क्योंकि bitcoin ने जो जंप दिखाया हमको कल कल 13 मार्च का दिन था, 13 मार्च की डेट थी और कल का दिन कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा दिन रहा crypto market के लिए। क्यों? क्योंकि bitcoin ने 20,400 डॉलर से सीधा 24,500 डॉलर के लेवल हिट कर दिए। आज 24,900 डॉलर पे लेवल आ गए। अभी करंटली 24,500 पे ट्रेड कर रहा है। कुछ ही देर में यहाँ पे CPI Data release होने वाला है, बहुत ज़रूरी है। ऐसे में एक चीज़ कहूँगा, अगर आप ट्रेड ले रहे हैं, लॉन्ग शॉर्ट कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, थोड़ा अवॉइड कीजिए, बहुत ज़्यादा रिस्क है इस टाइम पे। और सबसे ज़्यादा रिस्क में भी शॉर्ट्स वालों के लिए हो सकता है, क्योंकि bitcoin आज जो चल रहा है, और आप देखो हमने अभी कुछ दिन पहले ही डिस्कस किया था कि CPI Data से पहले बहुत बड़ा गेम हो सकता है वेल्स का, लेकिन बहुत बड़ा गेम तो छोड़ दीजिए, बहुत से भी बहुत बड़ा गेम हो गया। मतलब 25,000 से हम 19,000 पे भी हो आए, 19,000 से वापस 24,500 पे भी आ गए। तो ये इतना बड़ा गेम है और काफ़ी ज़्यादा लिक्विडेशंस ऑलरेडी हुए हैं। अगर आपका फंड रहेगा आपके पास तो आप उस फंड से ट्रेड करते रहेंगे, अगर वो फंड चला गया तो ट्रेडिंग भी बंद हो जाएगी, ठीक है। बहुत ज़्यादा मार्केट में मैनिपुलेशन, क्योंकि bitcoin ने कहीं ना कहीं सारे रिकॉर्ड ब्रेक कर दिए। कल की डेट में bitcoin अकेला 20% पंप कर रहा था, मार्केट का किंग जब 20% पंप कर रहा था, आप देखो बहुत सारे कॉइन्स ने अपनी पावर दिखाई। और अब जिस मूड में मार्केट लग रहा है, अगर हम मार्केट को देखें, CPI Data पे बहुत सारे लोग क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, एक्सपेक्टेशन होता है और वो चीज़ हो भी जाती है कभी-कभी, लेकिन कभी-कभी मोस्टली वो चीज़ नहीं भी होती। अब एक्सपेक्टेशन, एक्सपेक्टेशन क्या है CPI Data से? पिछली बार आया था CPI Data 6.4%, इस बार 6% से अगर नीचे आ गया नंबर, जैसे ही नंबर आएगा 6 बजे नंबर आने वाला है, Telegram Channel पे सबसे पहले मिलेगा। अगर ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन जरूर करो। अगर 6% से नंबर नीचे आ गया तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मार्केट में हो सकता है इमीडिएट आपको पंप देखने को मिले, लेकिन देर सवेर देखने को मिलेगा, मतलब 1 घंटे 2 घंटे मार्केट कुछ इस तरह से पंप करती है आज की डेट में। अगर CPI Data आए तो, है ना, इमीडिएट पंप भी देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर 6.4% जो लास्ट टाइम आया था, अगर उस वो उतना आया या उससे ज़्यादा आया, 6.5 आया, 6.6, 7, 8, तो मार्केट में वॉलेटिलिटी भी रहेगी, ठीक है। लेकिन बहुत सारे अब लोगों का माइंडसेट क्या हो चुका है, भैया इतना मार्केट पंप हो गया ना, अब शॉर्ट की पोजीशन यहाँ पे लगा देनी चाहिए।
क्यों? bitcoin bitcoin नीचे आ सकता है। लेकिन जहां आपने ये सोचा, सिर्फ इतना सोचा, क्योंकि माइंडसेट मार्केट आपकी साइकोलॉजी बहुत ज़रूरी होती है मार्केट के अंदर, है ना। मार्केट आपके माइंड को अच्छी तरह रीड कर लेता है, अच्छी तरह जानता है कि ट्रेडर्स क्या कर रहे हैं और ट्रेडर्स को कैसे लिक्विडेट करना है। लेकिन आप ये चीज़ मत समझिएगा बीस हज़ार चौबीस, बीस हज़ार से चौबीस हज़ार पे आगे तो बस अब फुल स्टॉप लग गया, नीचे आएंगे, ऐसा ज़रूरी नहीं है। bitcoin सीधा पच्चीस हज़ार जो दो सौ से रिजेक्शन मिला हुआ है वो तोड़ के सीधा छब्बीस हज़ार पे भी जा सकता है। पच्चीस हज़ार पाँच सौ, पच्चीस हज़ार आठ सौ, नौ सौ, इस रेंज में bitcoin जा सकता है। और हो सकता है आज छब्बीस हज़ार का लेवल भी bitcoin हमको दिखा दे। तो लॉन्ग कर रहे हैं तो भी सेफली कीजिए, शॉर्ट कर रहे हैं तो मैं आपको यही कहूँगा ट्रेडिंग अगर कर रहे हैं तो इस टाइम पे थोड़ा अवॉइड करो, CPI Data आने दो, ठीक है, उसके बाद भी मौका मिलेगा चौका मारने का, है ना, क्योंकि बहुत ज़्यादा इस टाइम पे मार्केट के अंदर सिचुएशन रिस्की है ट्रेडर्स के लिए, है ना। तो पॉसिबल चांसेस यही लग रहे हैं कि मार्केट यहाँ से और पंप हो सकता है। bitcoin इस बार पार के मूड में है, मतलब जो पच्चीस हज़ार से बार बार रिजेक्शन, दो हज़ार बाईस में रिजेक्शन मिला तो सीधा पंद्रह हज़ार की सैर करके आए, उसके बाद इस बार फिर से वही हिस्ट्री रिपीट कर दी, मतलब उन्नीस हज़ार पे हुआ है लेकिन अब फिर से वापस आया है, तो ज़रूरी नहीं है बार बार नीचे जाएगा। एक चीज़ ये भी समझो, मार्केट है कोई मखौल नहीं है, है ना, तो बार बार नीचे नहीं जाएगा, इस चीज़ को भी समझिएगा। बस डिपेंड करता है CPI Data के नंबर्स कितने आएंगे, तो जो भी आएंगे Telegram Channel पे सबसे पहले मिलेंगे, तैयार रहिए, मार्केट में एक राइड देखने को मिलने वाली है, ठीक है। जो भी आगे अपडेट रहेंगे मार्केट को लेके हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। तो आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।